आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, आपको प्रश्न दिया गया है निम्नलिखित ऐल्कोहॉलों की हैलोजन अम्ल के साथ अभिक्रियाशीलता का क्रम होगा। आपका ए होगा, बी होगा या सी होगा, इस तरह से आपको बताना है कि घटते हुए क्रम में किस तरह से होगा। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, अब सद घटते हुए क्रम में अभिक्रियाशीलता का क्रम दिया गया है। तो यहाँ पर आप देखिए, ये आपका क्या है, वन डिग्री कार्बन है, ये आपका टू डिग्री कार्बन है, ये थ्री डिग्री कार्बन है। यानी आप समझिए, यानी इस तरह से आपका एक कार्बन तीन कार्बन से जुड़ा हो तो वो आपका कौन सा होता है, थ्री डिग्री कार्बन होता है। यदि दो कार्बन से जुड़ा हो तो वो आपका क्या होता है, टू डिग्री कार्बन होता है। इसी तरह से जो कार्बन एक कार्बन से ही जुड़ा हो वो आपका क्या होता है, वन डिग्री कार्बन होता है। क्या होता है, वन डिग्री कार्बन होता है। ये आपका कौन सा है, टू डिग्री कार्बन है, और ये आपका कौन सा है, थ्री डिग्री कार्बन है। यानी वन डिग्री कार्बन से जुड़ी हैलोजन वन डिग्री एल्कोहल कहलाएगी, टू डिग्री कार्बन से जुड़ी हुई एल्कोहल टू डिग्री एल्कोहल कहलाएगी, और थ्री डिग्री कार्बन से जुड़ी हुई एल्कोहल थ्री डिग्री के एल्कोहल कहलाएगी। तो यहां से हम OH समूह निकालें तो आपका क्या बनेगा, यहां पर कार्ब धनायन बनेगा। क्या बनेगा, धनायन बनेगा। क्या बनेगा, कार्ब धनायन, यानी CH2 पर आपका क्या आएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। इसी तरह से B पर निकालो तो CH3, CH2 और आपका क्या आ जाएगा यहां से CH और CH3 आपका नीचे, इस पे क्या आ जाएगा आपका पॉजिटिव चार्ज आएगा। और यहां से आपके पास क्या आ जाएगा, C की बात करते हो तो C में आपके पास CH3, CH2 और क्या आ जाएगा कार्बन, ऊपर CH3 और नीचे भी आपका CH3 और पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। ये आपका क्या है, वन डिग्री धनायन है। क्या है, वन डिग्री कार्ब धनायन है। ये आपका क्या है, टू डिग्री कार्ब धनायन है। और ये आपका क्या है, थ्री डिग्री कार्ब धनायन है। क्या है, थ्री डिग्री कार्ब धनायन है। तो यहां पर जो कार्ब धनायन है, यानी यहां पर इसका स्थायित्व देखें कार्ब धनायन का, कार्ब धनायन का स्थायित्व क्या आता है आपका, थ्री डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री आता है। वही आपका क्या होता है, हैलोजन की अभिक्रियाशीलता का क्रम होता है।
यानी हम कह सकते हैं तो यहां से क्या आ गया हमारा, कार्ब धनायन का स्थायित्व समानुपाती है हैलोजन की अभिक्रियाशीलता का क्रम आ गया। तो यहां पर आप ऑप्शन देखिए किसमें सबसे ज्यादा रखा है, सी आपका क्या है थ्री डिग्री है, और बी आपका टू डिग्री है, और ए आपका क्या है वन डिग्री है। तो यानी आपका जो बी ऑप्शन होगा यहाँ पर वो आपका क्या होगा, एकदम सही होगा कि यहाँ पर थ्री डिग्री का अभिक्रियाशीलता ज्यादा है, फिर टू डिग्री की, फिर वन डिग्री की। तो यहाँ पर सबसे ज्यादा अभिक्रियाशीलता किसकी आई, थ्री डिग्री कार्ब धनायन की आई। इस कारण से जो एल्कोहल होगा थ्री डिग्री एल्कोहल, वो हैलोजन के प्रति क्या होगा, अधिक क्रियाशील होगा। क्या होगा, अधिक क्रियाशील होगा। तो आपका आंसर कौन सा होगा, बी ऑप्शन होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।